जी नमश्कार, एस्टो तक में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है, आई जानते हैं 2 दिसंबर 2017 शनिवार का राशी फल आप सब के लिए क्या कहता है? वेश राशी वालों को ये समझना है कि जिंदगी की बहुत सारी चुनोतियां हैं जिनका कि आपको सामना करना ही पड़ेगा, फैसला कोई भी करें पर अपने पैसे को बचाये रखें, ताके कोई अन्होनी न हो जाए, लोगों के साथ तालमेल बनाये रखना भी एक बहुत ब सिंग राशी वालों का अगर रिष्टों में तक्रार बना रहेगा, तो आपकी अपनी कोशिशें भी जैसे विफल होती चली जाएंगी, वैसे भी ये समय कुछ ऐसा है जिसमें अपनों से विचारों का मत्भेद बढ़ सकता है, जिसे आपको संफालना तो पड़ेगा ही, क सिंग राशी वालों के लिए हालात मददगार है, पर किसी भी तरह का बड़ा खत्रा मोल लेने से तो आपको बचना हो जाएगा, वैसे भी इस समय काम के प्रती आपकी लगन अच्छी है, जो स्थिर्टा प्रदान कर सकती है, सिंग राशी वालों की घर परिवार की खुश आपके अंदर वो शमता है, जो आप अपनों का ख्याल रख सकें और अपनों का दिल जीत सकें, कन्या राशी वालों के लिए हालात मददगार है, पर किसी भी तरह का बड़ा खत्रा मोल लेने से तो आपको बचना ही होगा, तब ही जाकर आपको अपनी कोशिशों का पूरा फाइदा मिल पाएगा, तुला राशी वाले ही समझ ले के आर्थिक स्रिति के बहतर हो जाने से कई तरह के मसलों को संभाला जा सकता है, वैसे भी ये लाबदायक समय है, जब लोग आपकी बात को समझ सकें और उसकी सरहना कर सकें, प्रिश्चिक राशी वालों के अगर खर तो रखना ही पड़ेगा, मन में उठते हुए उतार चड़ाव का ये बहुत बड़ा कारन हो सकता है, जिसो ध्यान तो आपको देना पड़ेगा, मकर राशी वालों के आर्थिक स्रिति भी ठीक है और अचानक धनलाब का योग भी बना हुए, पर कोई प्यार का रिष्टा अपनी ही परिशानियों के दौर से गुजर रहा है, उसे भी संभालने की ज़रूर, कुम राशी वालों के लिए कामकाज से जुड़ी स्तिती मददगार है और धनलाब के योग भी बने हुए, यही कारण है कि कामकाज की प्रात्मिक्ता को समझते हुए ही अपने कदम आग ही पड़ेगी, यह था जी आप सब का 2 दिसंबर 2017 का राशी है, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हर रोज की तरह आज भी मुझ से जुड़ने के लिए, नमस्कार